Hello everyone and very good morning to all of you. Welcome back to my another blog. तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि अच्छे होंगे। आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं मॉर्निंग टाइम से। तो अभी बजे सुबह के सात और आप देखते हैं कि सन कितना सुंदर लग रहा है। और ये है हमारी बैल्कनी का व्यू। बैल्कनी से हमारे सामने का व्यू इतना सुंदर लगता है, चारों तरफ हरियाली हरियाली है। तो तीन चार दिन से हम काफ़ी बिजी थे वेलफेयर सेंटर के चक्कर में, तो अब सारा काम निपट चुका है और दीपावली भी नज़दीक आने वाली है। तो मैंने सोचा क्यों ना हम अब दीपावली की तैयारी कर लेते हैं, क्योंकि दीपावली में सबसे ज़्यादा तो हमें साफ़ सफाई ही करनी पड़ती है। तो मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया था कि अलमीरा एंड जो हमारे बेड के कबर्ड थे हमने वो सब तो साफ़ कर लिए थे, बट अभी रूम्स क्लीन करना बाकी था। तो मैं सबसे पहले रूम क्लीन करने के लिए सारे कर्टन्स निकाल के उनको वॉश करने के लिए रख दूँगी। एंड हाँ, तो वॉशिंग मशीन में अगर हम कभी कर्टन वॉश करते हैं तो उसको पता है वॉश करने का तरीका क्या होता है कि हम सारे कर्टन्स को निकालने के बाद एक रस्सी टाइप का ले लें, कुछ भी चीज़ ले लें, उससे ना उनके सारे जो रिंग्स होते हैं उसको आपस में टक कर दें। टक करने से क्या होता है ना कि ये जब हम उसको वॉशिंग मशीन में डालते हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटते। वरना क्या होता है, अगर आप खुले अगर इसको वॉशिंग मशीन में डालोगे तो पूरे इसके जो रिंग्स होते हैं वो निकल के बाहर को आ जाते हैं। तो मैंने सारे के सारे कर्टन्स को टक करके रख लिया था और बारी बारी से उसको मशीन में डाल रही थी। और जैसे कि मैंने बाहर का व्यू दिखाया था कल जब मैं वेलफेयर सेंटर से आई तो मैंने अपनी साड़ियाँ रात को ही धो ली थी, तो उनको उठाना था तो मैं उनको उठा के अच्छे से फोल्ड करके रख लूँगी। एंड दूसरे साइड सिरोला जी फ़ैन साफ़ कर रहे हैं क्योंकि उनकी हाइट लंबी है, वो फ़ैन तक पहुँच सकते हैं, मैं नहीं पहुँच सकती। तो उन्होंने अपने फ़ैन को अच्छे से सारे फैंस रूम के साफ़ कर लिए थे एंड थोड़े बहुत वॉल्स भी साफ़ करी थी। तब तक मैं अपने सारे कर्टन्स को अच्छे से वॉश कर लूँगी। तो देखिए मैंने सारे के सारे कर्टन्स को इस तरीके से डाले थे ताकि इनके जो रिंग्स हैं वो बिल्कुल भी ना टूटें और ना ही वो रिंग्स खुलें। अगर हम अगर खुला डालोगे ना तो ऑटोमेटिकली मतलब कम से कम पाँच छः रिंग्स तो पक्का टूट जाते हैं वॉशिंग मशीन में, क्योंकि वॉशिंग मशीन गोल गोल घूमते रहते हैं राउंड में, तो इसीलिए। तो जैसे जैसे मेरे कपड़े धुलते जा रहे थे तो मैं वैसे ही उनको वैसे ही सुखाने को डाल दे रही थी। तो इस तरीके से क्या होता कि मेरे सारे के सारे कर्टन्स मुझे पकड़ने में भी अच्छा होता कि एक के बाद एक नहीं आ रहे थे, सारे के सारे साथ में ही आ रहे थे। तो कर्टन्स तो मेरे सारे धुल चुके हैं और सूखने भी लग गए हैं साथ में। और इनको सुखाने के बाद घर का बहुत सारा काम था जो मुझे और भी करना था। तो आज का पूरा मतलब दिन हमारा क्लीनिंग में ही गया। तो इसको सुखाने के बाद मैंने आगे का काम करना शुरू कर दिया था। तो सिरोला जी बाहर का काम कर रहे थे तो मैंने अब तब तक अपना ड्रेसिंग से को साफ़ करना स्टार्ट कर दिया। पर क्या था ना कि मतलब ड्रेसिंग से तो हमेशा ऑर्गेनाइज नहीं रहता है, अभी हम ऑर्गेनाइज करेंगे इसको अच्छे से रखेंगे, बट बच्चे ने कुछ और निकाला, मैंने कुछ और निकाला, सिरोला जी ने कुछ और निकाला, तो ये ऐसे ही होके हर सामान अपनी जगह से हट जाता है। तो अभी मैं सबके सबको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर लूँगी और उसके बाद देखी जाएगी कि कल परसों तक ये कैसा रहता है। तो अलग अलग टाइप के क्रीम्स होंगे जो सिरोला जी अलग यूज़ करते हैं, मैं अलग यूज़ करती हूँ एंड बच्चों के लिए हम अलग यूज़ करते हैं। तो ये सब चीज़ें हम लोग अभी इसी में बात करेंगे कि हम लोग मतलब क्या क्या चीज़ें यूज़ करते हैं। लगभग तो हम उतना यूज़ नहीं करते, बस हाँ ये है कि अब ठंड पड़ी तो हमें वैसलीन चाहिए, बॉडी लोशन चाहिए एंड बच्चों को बेबी लोशन चाहिए, तो ये सब रखते हैं। एंड ऑयल्स एक साथ रखना एंड जो परफ्यूम्स हैं वो सब हम एक साथ रख लेते हैं। अथर्व उस टाइम पे बाहर पे गया हुआ था, वो थोड़ा बहुत परेशान कर रहा था तो उसको हमने दादी के संग पीछे साइड को भेज दिया था। और सिरोला जी और मैं आज पूरा काम करने में लगे थे क्योंकि हमने मतलब टारगेट बना रखा था कि आज हम अपने पूरे रूम्स की क्लीनिंग कर लेंगे एंड नेक्स्ट डे हम किचन को डीप क्लीनिंग करेंगे क्योंकि मेन किचन ही होता है डीप क्लीनिंग करने के लिए। एंड ये सब साफ़ करने के बाद, ड्रेसिंग से साफ़ करने के बाद ना मैंने जो मेरे पास एक छोटा सा पर्स टाइप का था, इसमें मैंने सारे अपने बिंदी एंड क्लिप्स, क्लैचर्स ये सब रख लिए ताकि ढूंढते टाइम ना प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि क्या होता है जल्दीबाजी में हम कुछ चीज़ उठाते तो एक चीज़ पक्का गिरती है और मेरा ना बहुत नुकसान होता है, कभी सिंदूर गिर जाता है तो कभी लिपस्टिक गिर जाती है। तो वो सबको मैं जो डेली यूज़ वाला उसको मैं एक पर्स पर रख लूँगी, सिर्फ एक बिंदी का पैकेट मैं बाहर निकालूंगी और सबको सब मैं ड्रेसिंग में ऑर्गेनाइज अच्छे से कर लूँगी। तो ये था, हमने अभी तक ब्रेकफास्ट भी नहीं कर रखा था क्योंकि मैंने मम्मी को बोला कि आज हम ब्रेकफास्ट और लंच एक साथ ही करेंगे, काम बहुत ज़्यादा था। तो फिर मम्मी को भी बस हल्का फुल्का फ्रूट्स खिला दिए थे और वो बैठ चले गई थी बैठने के लिए बाहर और हम लोग दोनों के दोनों काम करना स्टार्ट करने लग गए थे। तो ऐसे मतलब साथ में काम करके हमारा काम भी फटाफट हो गया था। और अभी जब मैं ड्रेसिंग शीशे को अच्छे से साफ़ कर रही थी तो उस समय सिरोला जी डोर्स को साफ़ कर रही थी, डोर्स हमारे बहुत गंदे हो रखे थे, तो ड्रेसिंग शीशा भी मेरा वेल ऑर्गेनाइज हो चुका है।
तो घर का सारा हो चुका है काम एंड मैं अभी नहा धो के फ्रेश हो चुकी हूँ क्योंकि आज सुबह से बहुत ज़्यादा बिज़ी थे हमने। बहुत सारी क्लीनिंग करनी थी घर की क्योंकि अभी हमने कोई स्टार्ट नहीं किया था, बस मैंने आपको पहली वीडियो में दिखाया था, बस हमने कबर्ड एंड अलमीरा ही साफ़ कर रखी थी और कुछ साफ़ नहीं कर रखा था। तो आज हम सोचा कि क्यों ना हम रूम्स की क्लीनिंग कर लेते हैं। एंड क्या था ना, दो चार दिन से हम लगातार वेलफेयर सेंटर में बहुत ज़्यादा बिज़ी थे क्योंकि ना वहाँ पे स्टॉल लगने वाला था। तो हम लोग अपनी संस्कृति को आगे लाने के लिए Uttarakhand के जो ऐपण होते हैं, फेमस आर्ट है Uttarakhand की, उसके स्टॉल लगा रहे थे। तो इस चक्कर में हम वही चक्कर काटने में थे एंड घर का बहुत सारा काम था जो रुक गया था और मैं उतनी ज़्यादा वीडियो भी शूट नहीं कर पाई थी। तो फाइनली अब स्टार्ट करते हैं क्योंकि वो सब तो हो चुका है, अब घर का काम स्टार्ट करते हैं। तो आज घर का बहुत सारा काम किया हम लोगों ने और सबसे पहले तो मतलब हमें कर्टन वॉश करने थे, बेडशीट, पिलो कवर ये सब वॉश करना था। देन उसके बाद फ़ैन, क्योंकि धूल से क्या होता है ना, फ़ैन के ऊपर बहुत सारी धूल जम जाती है, तो फ़ैन भी वॉश करना था। एंड सबसे इम्पोर्टेंट थे हमारे डोर, क्योंकि आदि के और अथर्व का हाल क्या होता है, वो लंच करेंगे या ब्रेकफास्ट करेंगे उसके बाद ना वो अपने हैंड्स से ऐसे खोलते हैं दरवाज़ा ताकि हाथ के छाप ना दरवाजे में हो जाते हैं तो फिर हमको डोर भी साफ़ करने थे एंड उसके बाद बहुत सारा काम था घर का जो फाइनली सब कुछ हो चुका है, हमने सब कुछ अच्छे से क्लीन कर लिया। अब हमारा बचता है किचन तो किचन हम कल या परसों क्लीन करेंगे, डीप क्लीनिंग करेंगे किचन की। और वीडियो बनाए हुए मुझे दो दिन हो चुके थे, मैंने वीडियो शूट नहीं कर रखा था। तो मैंने बोला कि आज चलो थोड़ी सी क्लिपिंग कर लेते छोटी छोटी सी, इतना ज़्यादा नहीं बनाई मैंने वीडियो क्योंकि जब काम होता है तो उतना टाइम नहीं मिल पाता है। एंड आज मैंने ना ब्रेकफास्ट एंड लंच एक साथ ही करवाया क्योंकि बच्चे स्कूल चले गए थे, उनके लिए तो ब्रेकफास्ट बनाया, देन हमने बोला कि आज हम एक साथ ही कर लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा सा खाना पकाने में भी दो तीन घंटे लग जाते हैं, तब तक तो बहुत ज़्यादा क्लीनिंग हो जाती है। तो हमने आज ऐसा ही किया था। एंड अभी हम ना लंच करके बैठ चुके हैं, अभी आदि स्कूल से नहीं आया हुआ है तो मैंने बोला तब तक मैं थोड़ा बहुत शूट कर लेती हूँ। एंड अथव आ चुका है स्कूल से, बस अब हमें करना है किचन साफ। एंड हाँ, aipan art की बात बताती हूँ तो aipan art में ना मतलब हमारा स्टॉल बहुत सुंदर लग रहा था और मैं आपको ना लास्ट में अपने स्टॉल की वीडियो दिखाऊंगी आपको कि मतलब कितना सुंदर लग रहा था। एंड जो भी मतलब मैम लोग आए थे वहाँ पर उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ़ करी थी कि मतलब होता ना कि हाथ से बनाने में थोड़ा बहुत तो टाइम लगता है एंड ऐसे बनाया करके तो कैसे बनाया वो पूछ रही थी। तो ये था। एंड उसकी वीडियो ना मैं आपको लास्ट में डाल दूँगी एंड दिखाऊंगी कि हमारा स्टॉल कैसा दिखाई दे रहा था उस दिन। और अब करते हैं कुछ और काम घर का क्योंकि लंच तो हो चुका है, बाकी आज तो अब शाम को रेस्ट ही करना है, कोई काम नहीं करूँगी एक्स्ट्रा। तो कल करते हैं हम किचन की डीप क्लीनिंग। तो आपको मिलते हैं हम किचन की डीप क्लीनिंग करते टाइम एंड कैसे करते हैं हम डीप क्लीनिंग मैं आपको ये ज़रूर दिखाऊंगी। एंड मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे। Okay, bye bye and take care.
तो अब देखिए ये है हमारा aipan art का स्टॉल जो हमने लगाया हुआ था, मैंने आपको बताया था ना, तो कितना सुंदर लग रहा है। देखिए हमने बॉटल्स लगभग मैंने आपको दिखाई थी कि मैंने क्या-क्या बनाया हुआ है। तो ये सारे के सारे हमने वेल ऑर्गेनाइज करके अपना एक स्टॉल लगाया था, तो जिसमें आर्ट एंड क्राफ्ट था। और ये देखिए मैंने सबके सब बहुत सुंदर तरीके से सजा रखा था और हमने दिए भी ना पूरे डेकोरेट कर रखे थे। और ये प्लेट्स और ये कैनवास पेंटिंग थी जो मैंने कर रखी थी। एंड उसके बाद वॉल पे हमने बॉटल्स को हैंग कर रखा था और उसमें मनी प्लांट रखे हुए थे। और ये है छोटा सा हमारा वॉल डेकोरेशन। तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Okay, bye bye.